अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप सैन्य बजट बढ़ाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक, अमेरिका का रक्षा बजट अगले साल सात फीसदी बढ़ सकता है। वहीं, चीन ने इस साल रक्षा बजट में आठ दशमलव एक फीसदी की बढ़ोतरी कर दी है। बजट की बात करें तो चीन अमेरिका के बाद सेना पर सबसे अधिक खर्च करता है। लेकिन क्या चीन का मिलिट्री पावर भी रैंकिंग में दूसरे नंबर पर है? आइए जानते हैं। ग्लोबल फायरपावर इंडेक्स की ओर से ताकतवर मिलिट्री वाले देशों की रैंकिंग की जाती है। businessinsider.in में छपी रिपोर्ट के मुताबिक, चीन की मिलिट्री इसमें दूसरे नंबर पर नहीं है। ताकतवर मिलिट्री की लिस्ट में अमेरिका पहले नंबर पर है। अमेरिका के पास पाँच हज़ार आठ सौ चौरासी टैंक्स और तेरह हज़ार सात सौ बासठ एयरक्राफ्ट हैं। वहीं 19 एयरक्राफ्ट कैरियर्स और 70 सबमरीन भी अमेरिका के पास है। वहीं इस सूची में दूसरे नंबर पर रूस है। रूस के पास 20,216 टैंक्स, तीन हज़ार सात सौ चौरानवे एयरक्राफ्ट और तिरसठ सबमरीन हैं। चीन ताकतवर मिलिट्री वाले देशों में तीसरे नंबर पर है। चीन के पास छह हज़ार चार सौ सत्तावन टैंक्स, दो हज़ार नौ सौ पचपन एयरक्राफ्ट और अड़सठ सबमरीन हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारत चौथे नंबर पर है। भारत के पास 4426 टैंक्स, 2102 एयरक्राफ्ट और 15 सबमरीन हैं। लिस्ट में फ्रांस, इंग्लैंड, जापान, तुर्की, जर्मनी भी क्रमश बने हुए हैं। जापान सातवें नंबर पर है और उसके पास 700 टैंक्स, एक हज़ार पाँच सौ चौरानवे एयरक्राफ्ट और 17 सबमरीन हैं। चीन के रक्षा बजट को लेकर एक खास बात यह भी है कि अमेरिका के बाद सबसे अधिक खर्च चीन ही करता है, लेकिन असल में चीन का रक्षा बजट अमेरिका के मुकाबले एक चौथाई ही है।